Hello friends, welcome to education tutorial. हम पॉलिटिकल के क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो फ्रेंड्स ये दिया गया था छठी पंचवर्षीय योजना में। महाराष्ट्र में लोकसभा की सीटें कितनी हैं? तो ये 48 सीट्स हैं आपकी महाराष्ट्र लोकसभा में। संवैधानिक निकाय या गैर संवैधानिक निकाय किसे कहा जाता है? तो नीति आयोग जो है इसे गैर संवैधानिक निकाय कहा जाता है। वर्तमान में चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? तो प्रेजेंट टाइम में हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं ये हैं सुशील चंद्र। नेक्स्ट इज़ राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति जो है ये गवर्नर के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट इज़ भारत में कैबिनेट मिशन योजना का विचार किसके द्वारा रखा गया? तो ये रखा गया था फ्रेंड्स यूनियन ऑफ स्टेट्स के द्वारा। नेक्स्ट इज़ भारतीय संसद के संविधान में संशोधन की शक्तियाँ कौन से आर्टिकल में दी गई है? तो ये दी गई है 368 में।
नेक्स्ट इज किसके मंत्रिपरिषद साम, सामूहिक पद से उत्तरदायी होती है? तो किसके प्रति होती है मंत्रिपरिषद सामूहिक पद से उत्तरदायी? सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है ये लोकसभा के प्रति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम विदेश मंत्री कौन थे? तो ये हैं, ये थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट इज जापान की संसद को क्या कहते हैं? तो जापान की संसद को कहा जाता है डाइट। ताइवान की संसद को क्या कहते हैं? तो दैट इज़ योर युआन। अफगानिस्तान की संसद को क्या कहते हैं? तो अफगानिस्तान की संसद को कहा जाता है शोरा। नेक्स्ट इज संविधान की व्याख्या का अंतिम अधिकारी कौन होता है? तो संविधान व्याख्या का अंतिम अधिकारी होता है सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष आपको पता है कौन होता है? उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट है, संविधान का सारांश किसे कहते हैं? तो संविधान का सारांश जो है इसे आमुख कहा जाता है, प्रियम्बल भी आप इसे कहते हो इंग्लिश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो ये रहे हैं friend Sardar Vallabh Bhai Patel. Next is Rajya Sabha की बैठकों का सभापतित्व किसके द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। उप नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन भाग लेते हैं? तो ये लेते हैं फ्रेंड्स लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य। नेक्स्ट इज उपराष्ट्रपति का चुनाव किस प्रकार किया जाता है? तो अप्रत्यक्ष रूप से एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा किया जाता है। किसका? उपराष्ट्रपति का चुनाव। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपराष्ट्रपति को पद की गोपनीयता की शपथ जो है वो किसके द्वारा दिलवाई जाती है? तो उपराष्ट्रपति को शपथ जो है ये किसके द्वारा दिलवाई जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा दिलवाई जाती है। क्लियर? त्यागपत्र दिया जाए तो वो भी राष्ट्रपति के द्वारा ही होता है। नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति को पदच्युत कौन कर सकता है, यानी कि उन्हें पद से कौन हटा सकता है? तो संसद के द्वारा हटाया जा सकता है।
भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया जा सकता है। तो उपराष्ट्रपति को अगर पद से हटाना हो तो ये प्रस्ताव केवल और केवल राज्यसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। नेक्स्ट is उपराष्ट्रपति उम्मीदवार के नामांकन को निर्वाचक मंडल में कम से कम कितने सदस्य प्रस्तावित करना आवश्यक है? तो फ्रेंड्स इसमें कम से कम 20 सदस्य होना आवश्यक होता है। Clear? So hope you like the video. Do like, share and subscribe my channel. Stay with us. Thank you. Have a nice time friend.